सियासत के इस महासंग्राम से जुड़ी पल पल की खबर news eighteen India पर हम अपने दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं। किस तरह से लगातार बयानबाजी हो रही है, अपने अपने दावे किए जा रहे हैं, कानूनी कार्रवाई आगे बढ़ाई जा रही है, लेकिन सड़कों पर भी संग्राम देखा जा रहा है। लेकिन वहीं गुवाहाटी में भी एक के बाद एक घटनाक्रम बदल रहा है। रीमा हमारी सहयोगी वहां मौजूद हैं, एकनाथ गुंडे एकनाथ शिंदे गुट पर वो नजदीक से नजर बनाए हुए हैं। रीमा,
बिल्कुल, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जो निकलकर सामने आ रही है वो ये कि शिंदे अब प्लानिंग कर रहे हैं पार्टी को लेकर, पार्टी पर दावा ठोकने को लेकर, और कहा यह जा रहा है कि उनकी अगली स्ट्रैटेजी ये है कि बाला साहब ठाकरे का नाम का इस्तेमाल करेंगे और दो गुट होगा, एक उद्धव का गुट होगा, दूसरा शिंदे का। लेकिन शिंदे का गुट का जो दावा है, जो स्ट्रैटेजी है, वो हम आपको अपडेट कर रहे हैं कि उनकी इस गुवाहाटी के होटल में क्या मीटिंग चल रही है, उस मीटिंग में अब पार्टी को लेकर दावा। डिटेल खबर प्रशांत बताएंगे।
बड़ी खबर है रीमा इस वक्त की, ये बेहद अहम और बड़ी खबर है, ना सिर्फ महाराष्ट्र के लिए बल्कि पूरे देश के लिए जानने वाली खबर कि जो बागी गुट इस वक्त गुवाहाटी में मौजूद है, अपने उस नए दल का नाम वो शिवसेना बाला बाला साहेब रखने वाले हैं। शिवसेना बाला साहेब नाम उन्होंने तय किया है। एक बेहद अहम बैठक जिसमें आधिकारिक तौर पर इसकी मुहर भी लगेगी। लेकिन ये बेहद अहम और बड़ी खबर है कि एकनाथ शिंदे गुट के साथ जितने लोग मौजूद हैं, दावा एकनाथ शिंदे की ओर से पचास विधायकों का किया जा रहा है और उन्होंने अब तय किया है कि उनका दल, उनका गुट कहलाएगा शिवसेना बाला साहेब। ये बेहद अहम खबर है। सबसे खास बात यह कि उन्होंने ठाकरे शब्द नहीं लगाने का सोचा है, उन्होंने नाम तय किया है शिवसेना बाला साहेब। और लगातार वो ये बात कहते भी रहे हैं कि हम बाला साहेब ठाकरे की विचारधारा और हिंदुत्व की विचारधारा को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और ऐसे में इसे से ही जुड़ा नाम उन्होंने तय कर लिया है। ये बेहद अहम और बड़ी खबर अपने दर्शकों को हम news eighteen India पर बता रहे हैं। अब एकनाथ शिंदे गुट ने तय किया है अपने उस गुट का, दल का नाम जो अब सियासत में अपने एक नए नाम के साथ आगे बढ़ता नजर आएगा। नाम जो तय किया गया वो है शिवसेना बाला साहेब। खास बात गौर करने वाली ये कि ठाकरे शब्द आगे नहीं लगाया गया है क्योंकि अभी भी सत्ता में मौजूद हैं उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री, जो लगातार ये कह रहे हैं कि शिवसेना यही है। लेकिन दावा उस तरफ किया जा रहा है एकनाथ शिंदे गुट की ओर से कि अब बड़ी तादाद बागियों की हमारे साथ है, इसीलिए अब असली शिवसेना हम हैं। लेकिन गुट का नया नाम, संघर्ष लगातार, टकराव सड़कों पर भी देखा जा रहा है। किस तरह से पथराव, तोड़फोड़ की स्थिति सामने आ रही है, ये भी तस्वीरें अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं। दो तस्वीरें इस वक्त टीवी स्क्रीन पर हमारे दर्शक news eighteen India पर देख रहे हैं। एक तस्वीर है पुणे की, जहां तानाजी सावंत जो कि बागी विधायक हैं शिवसेना के ही, एकनाथ शिंदे गुट में उनकी मौजूदगी इस वक्त गुवाहाटी में है। उनके दफ्तर में पुणे में किस तरह से तोड़फोड़ की गई है, साथ ही साथ बयानबाजी भी हुई है। सिर्फ तोड़फोड़ ही पुणे में नहीं हुई है, बल्कि यह भी कहा गया है शिवसेना पुणे शहर प्रमुख की ओर से संजय मोरे ने कहा कि ये तो एक सिर्फ झांकी है, ऐसी ही तस्वीरें और अभी आगे आती रहेगी। अगर उद्धव ठाकरे के खिलाफ इस तरह के बागी रुख अख्तियार लोग करते हैं तो इस तरह की तस्वीरें आगे भी होगी, बख्शा किसी को भी नहीं जाएगा। लेकिन कल भी इसी तरह से तोड़फोड़ हुई थी।
और लगातार इस तरह की तोड़फोड़ की खबरें भी सामने आ रही है। लेकिन एक बड़ा फैसला अब शिवसेना बाल बाड़ा साहेब नाम तय किया गया है। अरुण सिंह हमारे सहयोगी शिवसेना भवन में मौजूद हैं। अब अरुण, अगर एक बड़ा फैसला एकनाथ शिंदे गुट ये करता है कि उनके नए गुट, नए दल का नाम होगा अब शिवसेना बाड़ा साहेब, किस तरह की प्रतिक्रियाएं ऐसी खबर के मद्देनजर?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं तो शिवसेना भवन जो है दादर में, वहां पर राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक अब से कुछ देर बाद शुरू होने वाली है। इस वक्त देखिए आप, आपको भीड़ दिखाई दे रही है। विनायक राउत अभी पहुंचे हैं यहाँ पर, उनकी गाड़ी अंदर जा रही है। तो खचाखच शिवसेना भवन भर गया है क्योंकि उसके पदाधिकारी आज ये बैठक करेंगे। और बैठक का जो मुख्य एजेंडा है प्रशांत, उसमें बड़ी बात यह है कि एकनाथ शिंदे को पार्टी के नेता पद से क्या हटाया जाएगा, क्योंकि एकनाथ शिंदे को विधायक दल के नेता पद से पहले ही हटा दिया गया बगावत के बाद, और क्या उनको अग्रिम पंक्ति के जो नेता होते हैं शिवसेना के, उस पद से भी हटाया जाएगा। और पार्टी इस बात पर विचार करेगी कि जो विधायक वहां गए हैं अपने अपने जिलों में, किस तरह से वो जिला अध्यक्षों को, शाखा प्रमुखों को अपने पक्ष में करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उस टूट को कैसे रोका जाए, किस तरह से इस टूट को रोका जाए। पार्टी में बहुत सारे शिवसैनिक भी यहाँ हैं, मैं उनसे बात करता हूँ जरा। ये एक बात बताइए कि जो एकनाथ शिंदे हैं वो कह रहे हैं कि उनकी जो शिवसेना वो असली है और उसमें बाल ठाकरे का नाम जोड़ा जाएगा।
अरे एकनाथ शिंदे ही डुप्लीकेट, एकनाथ शिंदे ही डुप्लीकेट बन गए हैं, जिनके नाम पर चून क्या है।
बाला साहब की असली है, ये डुप्लीकेट है एकनाथ शिंदे। बाला साहब ने बड़ा बनाया है एकनाथ शिंदे को, इसलिए बड़ी बोल रहा हूँ, बड़ा नहीं है, छोटा ही है।
हाँ हाँ,
बाला साहब ही बड़े, छोटा ही रहेंगे।
लेकिन वो कह रहे हैं कि बाला साहब का नाम रखेंगे।
उद्धव साहब बड़े है, उद्धव साहब बड़े है, हमसे बड़े बन के हमको ही बताएंगे क्या बड़े हैं।
ये नाम रखने के सिवा उसको जीने का साधन नहीं मिलेगा ना। अभी तक बाला साहब बाला साहब के नाम पे ही जीते थे, अभी उनको जीने का कोई मौका ही नहीं है। बाला साहब का नाम गया तो ये गया सब।
असली शिवसेना किसकी है?
हिंदू हृदय सम्राट वंदनीय बाला साहेब ठाकरे के बावजूद ये हमारे उद्धव साहब की शिवसेना है।
ठाकरे, बाला साहब ठाकरे की है, ये उद्धव साहब की है अभी।
लेकिन वो तो कह रहे हैं कि कांग्रेस के साथ, एन सी पी के साथ मिलने से हिंदुत्व तो उन्होंने पीछे छोड़ दिया था।
ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं हुआ, गलती
अरे गए आड़ी साहब ने कहा था।
ये हिंदुत्व उनको अभी पता चलेगा।
गलत से बोल रहा, गलत बोल रहा,
हिंदू अभी ये ढाई साल तक ये मंद मिनिस्टर में बैठे उन्हें। ये देखो, एक बाला साहब ठाकरे साहब ने उनके पास एक जादू की कांडी थी, वो महाराष्ट्र में आन दो, ये मुंबई में आन दो, इधर उद्धव साहब ठाकरे जरूर चमत्कार करेंगे।
तो देखिए ये जो बाला साहब के शिवसैनिक हैं, आप शिवसेना से जुड़े हैं।
बिल्कुल बिल्कुल अरुण
ये शिवसेना भवन मैं आपको एक बार तस्वीरों में दिखाता हूँ, यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं।
जी,
और प्रशांत, ये लोग देखिए एक पोस्टर भी दिखा रहे हैं, जरा एक पोस्टर दिखाइए।
जी
वहां पर तुमच्या सब पिढ्या खाली आल्या तरी ते शिवसेना संपणार नाही, पक्ष पक्ष प्रमुख उद्धव साहब ठाकरे, मतलब उद्धव ठाकरे के समर्थन में ये शिवसैनिक जो हैं वहां पर जमा हुए हैं। पार्टी की बैठक चल रही, कोई बड़ा फैसला एकनाथ शिंदे को लेकर के हो सकता है इस बैठक में, ऐसी जानकारी आ रही है प्रशांत।
बिल्कुल। और लगातार पोस्टर्स में लिखा गया है, साहेब आम्ही सर्व तुमच्या सोबत आहोत, यानी कि साहेब हम सब तुम्हारे साथ हैं। ये अब संबल दिया जा रहा है उद्धव ठाकरे को। लेकिन दूसरी तरफ गुवाहाटी में बड़ी तादाद में जो बागी विधायक मौजूद हैं, वहां रीमा मौजूद है होटल के बाहर ही। रीमा, अगर अब एकनाथ गुंडे एकनाथ शिंदे गुट ने यह तय कर लिया है कि उनके दल का नाम होगा अब शिवसेना बाड़ा साहेब, तो क्या आधिकारिक तौर पर यह तय कर लिया गया है? इसकी घोषणा के लिए कोई नई बात सामने आएगी या इसको रजिस्ट्रेशन कराने के लिए भी आगे बढ़ेंगे? इससे जुड़ी क्या ताजा अपडेट?
देखिए, शिंदे का ये कह देना बहुत आसान है कि वो पार्टी पर दावा करेंगे, पार्टी का नाम रखेंगे शिवसेना बाल साहब, लेकिन ये इतना आसान नहीं होने जा रहा क्योंकि सोलह बागी विधायकों को लेकर एक डेप्यूटी स्पीकर के पास याचिका है। एक्शन हुआ तो आंकड़े कम पड़ जाएंगे और उसके बाद पार्टी पर दावा को लेकर जो प्रोसेस होता है उस प्रोसेस के तहत इनके पास वो विकल्प बचेगा नहीं। तो ये बस एक स्ट्रैटेजी है, एक पावर पॉलिटिक्स है, प्रेशर पॉलिटिक्स है, और जिसके तहत वो ऐसा मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं उद्धव गुट पे, और इस तरीके की खबरें निकलकर सामने आ रही है। और जाहिर सी बात है कि जब वो चौतरफा घिरते जा रहे हैं और वो इस होटल में कैद हैं तो जाहिर सी बात है कि वो स्ट्रैटेजी तैयार करेंगे और स्ट्रैटेजी के तहत ही वो कदम उठा रहे हैं। लेकिन इस वक्त मैं सीधे प्रशांत का रुख करूंगी, प्रशांत के पास एक बड़ी खबर है।
जी बिल्कुल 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 रीमा, घटनाक्रम तेजी से बढ़ रहा है और अब जबकि अब आदित्य ठाकरे भी निकले हैं, शिवसेना भवन वो पहुंच रहे हैं। यहां पर एक बेहद अहम बैठक होने वाली है, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होगी जिसमें कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं, अपनी बात रखी जा सकती है उद्धव ठाकरे की ओर से भी। और अब शिवसेना भवन के लिए वो रवाना हो गए हैं। मातोश्री में हम मौजूद हैं, यहां से कुछ देर पहले ही वो निकले हैं और अब वो मातोश्री से शिवसेना भवन पहुंचने वाले हैं, जहां बड़ी तादाद में अब तमाम देश भर के शिवसैनिकों से उनकी सीधी बातचीत होगी, आगे की रणनीति के बारे में बताया जाएगा। लेकिन कल ही आदित्य ठाकरे ने जिस तरह से नगर सेवकों से, जिला प्रमुखों से बातचीत हुई थी, उसके बाद भी ये कहा था कि लगातार हम संपर्क में हैं बागी विधायकों से। और आदित्य ठाकरे अब पहुंच चुके हैं शिवसेना भवन में, जहां पर शिवसेना भवन वो चीज जगह है जिसे शिवसेना के कार्यकर्ता लगातार मंदिर की तरह देखते रहे हैं बाला साहब ठाकरे की वक्त से। और मातोश्री से वो निकले हैं और थोड़ी ही देर में अब वो शिवसेना भवन में पहुंचने वाले हैं। मातोश्री से वो निकल चुके हैं जहां इनका घर है और यहां से अब वो शिवसेना भवन पहुंचने वाले हैं। आज बेहद अहम बैठक, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की भी बैठक है। देश भर के उनके जितने भी शिवसेना के कार्यकर्ता हैं सीधे उनसे बातचीत हो सकती है। आगे की रणनीति के बारे में किस तरह की स्ट्रेटेजी के साथ अब वो महाराष्ट्र सरकार पर काबिज रहेंगे या कोई और नया कदम उठाएंगे, इसके बारे में भी बातचीत हो सकती है, सलाह मशविरा हो सकता है। कोशिश ये है अब शिवसेना भवन में पहुंचकर जो मातोश्री से निकल चुके हैं, मातोश्री पर ही हम मौजूद हैं, लेकिन वो कुछ ही देर बाद अगर शिवसेना भवन पहुंचते हैं तो यहां तमाम शिवसेना के कार्यकर्ताओं से सीधे बातचीत होगी और एक राय साफ तौर पर उनके सामने रखने की कोशिश होगी, क्योंकि शिवसेना के कार्यकर्ताओं में भी गुस्सा है और गुस्सा लगातार तोड़फोड़ की शक्ल में भी सामने आता जा रहा है। न्यूज अठारह पर भी हम वो तस्वीरें लगातार दिखा रहे हैं, लेकिन उन्हें समझाने की भी कोशिश है कि आप शांति के मार्ग पर आगे बढ़ें और अब अगला कदम क्या होगा इस पर भी बात कही जा सकती है। अरुण सिंह हमारे सहयोगी यहीं शिवसेना भवन पर मौजूद हैं, दादर में मौजूद शिवसेना भवन। अरुण, क्या ताजा अपडेट, कुछ ही देर में यहां पर पहुंचने भी वाले हैं, किस तरह की आज दिन भर की तैयारी?
देखिए, सबसे पहले मैं तस्वीर दिखाता हूं आपका। पुलिस का बंदोबस्त जबरदस्त किया गया है क्योंकि शिवसेना के बड़े पदाधिकारी यहां पर पहुंचने वाले हैं।
और बने रहे आप हमारे साथ।
सरकार एक अलग चीज है।
एकनाथ शिंदे इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर सीधे मौजूद हैं। शिंदे साहब, आपने क्या नई पार्टी बनाने का नाम तय कर लिया है? वो क्या नाम है आधिकारिक तौर पर?
देखिए, मैंने पहले भी कहा है, हम बाला साहब जी के शिव सैनिक हैं और हम शिवसेना में हैं, कल भी थे, आज भी शिवसेना में है।
जी।
ऐसा कोई भी निर्णय हम लोगों ने लिया नहीं। हमारा जो निर्णय होगा आपको बताया जाएगा। हम शिवसेना में है, शिवसैनिक है, इतना ही मैं इस वक्त कहना चाहता हूँ।
लेकिन शिंदे साहब, अगर शिवसेना यहां पर भी दिखाई दे रही है, दावा मुंबई में भी किया जा रहा है, आप गुवाहाटी में भी कह रहे हैं कि असली शिवसेना आप हैं, इसका फैसला होगा कैसे? क्या रास्ता आपने तय किया है?
अरे देखिए, हम लोगों ने एक भूमिका जो है बाला साहब ठाकरे जी की, जो हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे जी हमारे आ, ये जो हमारी श्रद्धा का विषय है और उनकी जो भूमिका है उसे आगे हम लोग ले जा रहे हैं।
जी जी जी।
और इसमें आपको एक ही बताऊंगा, हम शिवसेना में थे, शिवसेना शिवसेना में आज है और शिवसैनिक है, इतना ही मैं कहूंगा। ऐसा कोई निर्णय अभी लिया नहीं है।
जी।
ठीक है, धन्यवाद।
शिंदे साहब, आपकी एक एक बात पर आज पूरा महाराष्ट्र गौर कर रहा है, लेकिन कई जगह तोड़फोड़ हो रही है, शिवसेना के कार्यकर्ता तोड़फोड़ भी कर रहे हैं, जो आपके साथ विधायक हैं उनके दफ्तरों में तोड़फोड़ की जा रही है।
देखिए, ये जो है पैरों तले जमीन खिसक रही है, इसका उदाहरण है। और आपको मैं बताऊंगा कि जो विधायक है या जो आम नागरिक है, इसका रक्षण करना, उसकी प्रॉपर्टी को रक्षण करना, उसका उसका रक्षण करना, ये जिम्मेदारी जो है ये सरकार की होती है।
जी।
और ये अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो ये इसके लिए जिम्मेदार जो है सरकार है। इतना ही मैं कहूंगा बस।
शिंदे साहब, आप कब तक वापस लौटने वाले हैं, क्योंकि लगातार आप अभी भी मुंबई से बाहर हैं? एकनाथ शिंदे न्यूज अठारह से ये कहते हुए कि दरअसल अब ये एक निराशा है शिवसैनिकों में, जिस तरह की यह हरकत हो रही है, तोड़फोड़ की खबरें आ रही है। लेकिन यह बड़ी खबर news eighteen India से एक्सक्लूसिव बातचीत में एकनाथ शिंदे ने कहा है कि अभी तक हमने कोई ऐसी तैयारी नहीं की है, बाला साहब ठाकरे के विचारों के साथ ही आगे बढ़ने वाले हम शिवसैनिक हैं, हम शिवसैनिक हैं, थे और रहेंगे। एकनाथ शिंदे ने एक बार फिर न्यूज अठारह से खास बातचीत में, अब से कुछ देर पहले ही हमसे बातचीत में कहा कि हम लगातार शिवसेना में ही हैं और आगे भी बने रहेंगे। कुछ समय बाद ही कुछ नई रणनीति का भी खुलासा होगा। लेकिन जिस तरह से तोड़फोड़ हो रही है, लगातार टकराव की स्थिति दिख रही है, दफ्तरों में पथराव हो रहा है, इस पर उन्होंने कहा कि यह निराशा है उन लोगों की जो हताश हैं, निराश हैं। लेकिन एकनाथ शिंदे news eighteen India से खास बातचीत करते हुए ये दोहराते हुए कि अभी भी वो पूरी तरह से मजबूत हैं। आगे की रणनीति वो अभी कुछ ही समय बाद उसका खुलासा भी करेंगे, लेकिन वो इस बात पर अभी भी अडिग हैं कि ना तो वो शिवसेना से कहीं दूर जा रहे हैं, ना किसी दूसरी पार्टी में शामिल हो रहे हैं, लेकिन वो खुद एक शिवसैनिक के तौर पर आगे भी काम करते रहेंगे। रीमा हमारी सहयोगी यहीं मौजूद हैं गुवाहाटी में होटल के बाहर। रीमा, आगे की क्या रणनीति, क्या और ताजा अपडेट?
तो जो आपने बातचीत की उसके जरिए एक तो बात साफ हो गई है कि उनकी अगली कोई स्ट्रैटेजी नहीं है, वो पार्टी पे दावा नहीं कर रहे हैं, उनकी पार्टी बनाने की कोई प्लानिंग नहीं है, इस तरीके की बातें उन्होंने क्लियर कर दी है। लेकिन जो बागी विधायकों की वजह से यहाँ पे इस बीच कुछ हलचल तेज है, मैं जरा तस्वीरें भी दिखाती रहूं कि क्या कोई मूवमेंट होने वाला है। आप देखिए पुलिसकर्मियों की चहलकदमी बढ़ चुकी है, सारे पुलिसकर्मी जो हैं वो एक्टिव हो चुके हैं। ये ये तस्वीरें मैं इस वक्त आपको दिखाऊं, कोई मूवमेंट होने वाला है यहाँ पे। इस वक्त मैं तस्वीरें दिखाऊं जरा अपने दर्शकों को। आ, यहाँ पे गाड़ी, अब इस गाड़ी में कौन है कुछ ही देर में तस्वीर साफ होगी, लेकिन एक पुलिसकर्मी और कुछ कार्यकर्ताओं के आने की खबर मिल रही है इस तरीके से। ये फिलहाल हम मूवमेंट की तस्वीरें देख रहे हैं। आप देख रहे हैं कि गुवाहाटी के होटल के बाहर ये कैसे पुलिसकर्मी सड़कों पे आगे बढ़ने लगे और ऐसी खबर मिल रही है कि शायद कुछ एन सी पी के कार्यकर्ता यहाँ पहुंच गए हैं और यहाँ पे तोड़फोड़ की स्थिति है। ये पुलिसकर्मी दौड़ भाग रहे हैं और ये एक्शन का पूरा माहौल आपको इस वक्त दिख रहा है। ये इस वक्त हम गुवाहाटी के होटल के बाहर की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। ये एक्सक्लूसिव तस्वीर आपके सामने है। जरा दादा आगे बढ़ना जल्दी। और ये तस्वीर बहुत बड़ी तस्वीर इस लिहाज से क्योंकि यहाँ पे कोशिश की जा रही है कि जो विधायक यहाँ पे मौजूद हैं वो विधायक यहाँ से निकले, सरकार पे कोई खतरा ना हो। खबर इस तरीके की मिल रही है। यहाँ पे डेवलपमेंट जो है वो तस्वीर हम दिखा रहे हैं आपको। देखिए यहाँ पे मीडिया कर्मियों की मौजूदगी, पुलिसकर्मी बहुत ज्यादा एक्टिव। और असम एन सी पी, ऐसी खबर सामने आ रही है कि असम एन सी पी के जो कार्यकर्ता हैं वो यहाँ पे पहुंचे हुए हैं और उनको पुलिसकर्मी रोकने की कोशिश। और असम एन सी पी के तस्वीर कार्यकर्ता कुछ यहाँ पहुंच गए हैं। हालांकि अब इनकी कोशिश तो थी होटल तक जाने की, लेकिन यहाँ पे जा नहीं पा रहे। ये ये जो लीडर की हम तस्वीर दिखा रहे हैं दरअसल ये एन सी पी के लीडर है। ये असम विंग के जो एन सी पी के लीडर हैं वो यहाँ होटल के बाहर पहुंचे हुए हैं। इस वक्त धरना प्रदर्शन इनके तरफ से और पुलिसकर्मी बहुत ज्यादा मुस्तैद हो चुके हैं और इनकी कोशिश यही है यहाँ पे धरना प्रदर्शन के लिए एन सी पी के कार्यकर्ता, एन सी पी के एक बड़े लीडर हैं जो कि असम।